सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नए कमाल के वीडियो में। तो आज मैं लेकर आ चुका हूँ supergirl का सीजन टू का एपिसोड नंबर वन। तो इस सीजन की शुरुआत वहीं से होती है जहाँ पर पिछला सीजन खत्म हुआ था, मतलब कि कारा अब उसी जगह पर जाती है जहाँ पर वो पॉड क्रैश हुआ था। जॉन कारा को उस पॉड को खोलने से मना करता है क्योंकि इसे समझ में नहीं आ रहा था कि उस पॉड के अंदर क्या होगा, पर कारा उसे खोलकर बहुत ज़्यादा ही शौक हो जाती है। तो अब हमें पता चलता है कि उस पॉड के अंदर दरअसल एक आदमी था जो कि शायद क्रिप्टॉन से उस समय के पहले ही निकल गया होगा जब क्रिप्टॉन बर्बाद हुआ था। वो आदमी जो कि पॉड में था और अभी तक बेहोश था, उसे तुरंत ही डीईओ के मेन बेस में लेकर जाया जाता है, जो कि अब नई जगह पर बन गया था। और उस जगह को देखने के बाद कारा काफी ज्यादा शॉक होती है। और अब कारा और एलेक्स दोनों ही आपस में बातें करने लगती हैं और इन दोनों की बातों से हम लोग जान पाते हैं कि कारा ने जेम्स के साथ एक डेट रखी है और इसने डिसाइड करा है कि आज जब ये उस डेट पर जाएगी तो ये कोई भी supergirl वाला काम नहीं करेगी। अब ये दोनों इस बारे में बातें कर ही रहे थे कि इतने में ही कारा को कैट का मैसेज आता है जो कि तुरंत इसे ऑफिस में बुलाती है। अब जैसे ही कारा कैट के पास पहुंचती है तो कैट इससे बोलने लगती है कि तुमने क्या सोचा है कि तुम प्रमोशन लोगी या नहीं। जवाब में कारा बोलती है कि अभी मैंने इस बारे में कुछ भी नहीं सोचा है और मुझे सोचने के लिए थोड़ा और टाइम चाहिए। इस पर कैट इसे बोलती है कि तुम्हारे पास चौबीस घंटे का टाइम और है। अब इस बात को सुनने के बाद कारा तुरंत अपने घर चली जाती है और उधर जाकर तैयार होने लगती है क्योंकि थोड़ी ही देर में जेम्स यहाँ पर आने वाला था। और अब कारा सोच ही रही थी कि ये डेट के समय पर क्या पहने कि तभी यहाँ पर जेम्स आ जाता है जो कि कारा से बोलता है कि तुम कुछ भी पहनो, तुम हमेशा सुंदर लगोगी। अब इस बात को सुनने के बाद कारा को काफी ज्यादा अच्छा लगता है और अब ये दोनों अपनी डेट पर जाने ही वाले थे कि तभी कारा की नजर टीवी पर पड़ती है जिसमें एक स्पेस क्राफ्ट को स्पेस में भेजा जा रहा था, पर एटमोस्फेयर के थोड़ा सा बाहर जाते ही उसके विंग में आग लग जाती है और वो जमीन पर वापस से क्रैश होने लगता है। अब इस बात को देखते हुए कारा कुछ सोचने लगती है। वहीं हम लोग supergirl के इस सीजन में पहली बार क्लार्क केंट को देखते हैं जो कि किसी से फोन पर बात कर रहा था। और वैसे मेरे को क्लार्क केंट के बारे में बताने की जरूरत तो है नहीं क्योंकि सभी लोग जानते हैं कि वो खुद ही सुपरमैन है। और अब जैसे ही ये इस न्यूज़ को टीवी पर देखता है कि एक स्पेसक्राफ्ट नीचे गिरने वाला है तो इसी वजह से ये तुरंत अपनी सुपरमैन की कॉस्ट्यूम में आकर उस जगह पर जाने लगता है। और तभी दूसरी तरफ से supergirl भी वहां पर जा रही होती है क्योंकि ये बहुत ज्यादा ही बड़ी मुसीबत थी। और अब ये दोनों साथ में मिलकर किसी तरह उस स्पेसक्राफ्ट को जमीन पर लैंड करवा देते हैं। और अब ये दोनों एक दूसरे को अपने सामने देखकर बहुत ज्यादा ही खुश होते हैं। तब supergirl सुपरमैन से बोलती है कि मैं कब से इंतजार कर रही थी कि हम दोनों कोई काम साथ में करें। इस पर सुपरमैन बोलता है कि मैं भी। और अब supergirl सुपरमैन को उस जगह पर लेकर जाती है जहां पर डीईओ का मेन बेस था। अब सुपरमैन के वहां पर जाते ही सभी लोग काफी ज्यादा शॉक हो जाते हैं क्योंकि सुपरमैन दरअसल यहाँ पर नहीं आया करता था और साथ ही जॉन तो काफी ज्यादा ही शॉक दिख रहा था। और अब क्योंकि विन सुपरमैन का कुछ ज़्यादा ही बड़ा फैन था तो इसी वजह से जब ये सुपरमैन को अपने सामने देखता है तो ये काफ़ी ज़्यादा शॉक होता है और इससे तरह तरह के सवाल पूछने लगता है। पर जॉन सुपरमैन को अपने सामने देखकर ज़्यादा खुश नहीं लग रहा था। तब हम लोग समझ पाते हैं कि ज़रूर कुछ ना कुछ गड़बड़ है, पर डीसी वालों को तो अपना एपिसोड चलाना है तो इसी वजह से इस गड़बड़ के बारे में भी हमें बाद में ही पता चलेगा। खैर आगे हम लोग देख पाते हैं कि supergirl सुपरमैन को उस आदमी के पास लेकर जाती है जो कि इन्हें पॉड में मिला था।
और अभी इन दोनों में से किसी को भी ज्यादा समझ में नहीं आता कि ये आदमी दरअसल है कौन। अब आगे कारा क्लार्क से कैटको कंपनी में चलने को बोलती है ताकि ये जेम्स से मिल सके। इस पर क्लार्क भी मान जाता है, पर जब ये दोनों बाहर जा रहे होते हैं तो बाहर जॉन खड़ा होता है जो कि सुपरमैन को अजीब तरह से देख रहा होता है। ये देखने के बाद एलेक्स भी समझ जाती है कि जरूर कुछ ना कुछ गड़बड़ है। और अब इसके बाद ये दोनों इंसानों वाले कपड़े पहनकर कैटको कंपनी में चले जाते हैं, जहां पर जब क्लार्क जेम्स से मिलता है तो ये काफ़ी ज़्यादा खुश होता है। तभी कैट की नज़र क्लार्क पर पड़ती है, जिसे देखने के बाद कैट तो काफ़ी ज़्यादा शॉक होती है क्योंकि इसे समझ में नहीं आ रहा था कि ये क्लार्क से कैसे बात करेगी, क्योंकि क्लार्क सच में ही बहुत ज़्यादा ही फेमस रिपोर्टर था। इसी वजह से ये कारा को अपने पास बुलाती है और इससे पूछती है कि तुमने कभी बताया नहीं कि तुम क्लार्क को भी जानती हो। तब कारा भी काफ़ी ज़्यादा शॉक होती है और बोलती है कि हाँ, बस हम दोनों फ्रेंड्स हैं। तब कैट क्लार्क को बातें करते हुए साइड में लेकर चली जाती है। तभी कारा को एलेक्स का कॉल आता है जो कि इसे बताती है कि तुम लोगों को एक कंपनी में जाकर छानबीन करनी पड़ेगी क्योंकि जो स्पेसशिप क्रैश हुआ है उसमें मिसेस ल्यूथर भी थी। अब इस बात को सुनने के बाद कारा काफ़ी ज़्यादा शॉक होती है और अब ये क्लार्क को लेकर सीधा उसी जगह पर जाने लगती है क्योंकि अब इन्हें समझ में आ गया था कि किसी ने मिसेस ल्यूथर को मारने के लिए ही उस स्पेसक्राफ्ट को क्रैश करवाया था। तो इसी वजह से कारा और क्लार्क दोनों मिसेस ल्यूथर की कंपनी की तरफ जाने लगते हैं। अब आगे हम लोग एक कॉर्बिन नाम के इंसान को देख पाते हैं जिसने कि बहुत सारे ड्रोन्स बनवाए थे, क्योंकि ये वही बंदा था जो कि मिसेस ल्यूथर को मारना चाहता था और अभी ये उस आदमी के पास होता है जो कि ड्रोन बना रहा था। पर ये तो शाहजहां का रिश्तेदार निकलता है क्योंकि ये उस आदमी को ही मार देता है जिसने ड्रोन बनाए थे ताकि कोई आगे ऐसी टेक्नोलॉजी का यूज ना कर सके। और अब ये सोचने लगता है कि ये मिसेस ल्यूथर को कैसे मारेगा। वहीं हम लोग देख पाते हैं कि कारा और क्लार्क जाकर मिसेस ल्यूथर से मिलते हैं और इसे बताते हैं कि कोई तुम्हें मारने की कोशिश करने वाला है। पर अभी मिसेस ल्यूथर इनकी बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं देती और सोचती रहती है कि कैसे ये इन्हें यहाँ से भगाए। पर जब कारा और क्लार्क दोनों ही अपनी बात पर डटे रहते हैं तो इसी वजह से मिसेस ल्यूथर इन्हें एक पेन ड्राइव देती हुई बोलती है कि जो स्पेसक्राफ्ट स्पेस में गया था ये उसके फाइल्स हैं, तो इसी वजह से तुम इसे जाकर देख सकते हो, उसमें कोई भी गलती नहीं है। अब उस पेन ड्राइव को लेने के बाद ये दोनों ही यहाँ से चले जाते हैं। अब जब ये दोनों रास्ते में जा रहे होते हैं तो इन दोनों की बातों से हम लोग जान पाते हैं कि क्लार्क को पता है कि कारा जेम्स को पसंद करती है, पर अभी कारा इस बारे में क्लार्क को कुछ भी नहीं बताती। वहीं डीईओ के मेन बेस में हम लोग एलेक्स को जॉन से बातें करते हुए देख पाते हैं, जहां पर एलेक्स बोलती है कि मुझे पता चल गया है कि तुम्हारी सुपरमैन से क्यों नहीं बन रही है। तब पहले तो जॉन इसे कुछ भी नहीं बताता, पर जब एलेक्स इसे वो फाइल दिखाती है जिसमें कि सुपरमैन और जॉन ने साथ में काम करा था, तब जॉन इसे बताता है कि पहले के टाइम पर सुपरमैन और मैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे दोस्त थे और फिर इसके बाद जब हम लोग एक मिशन पर काम कर रहे थे तो हमें ज़मीन के अंदर से एक नई चीज़ निकालनी थी जो कि कुछ और नहीं बल्कि खुद क्रिप्टोनाइट था। पर सुपरमैन नहीं चाहता था कि उस क्रिप्टोनाइट को निकाला जाए, वो चाहता था कि उसे वहीं पर डिस्ट्रॉय कर दिया जाए। पर क्योंकि हम लोगों को पता था कि हमारे ऊपर ऐसी मुसीबतें आ सकती हैं तो इसी वजह से हमने उस क्रिप्टोनाइट को निकाल लिया। पर सुपरमैन को लग रहा था कि इससे उसे नुकसान पहुंचाया जा सकता है और क्योंकि उस वक्त मैंने उसकी बात नहीं मानी थी तो इसी वजह से सुपरमैन मुझसे अभी भी गुस्सा है।
ये दोनों इस बारे में बातें कर ही रहे थे कि तभी यहाँ पर विन आता है, जो कि इन्हें बताता है कि मिसेस ल्यूथर के ऊपर वापस से अटैक हो सकता है, क्योंकि वो अपने हेलीकॉप्टर में कहीं पर जा रही हैं। और दूसरी तरफ जैसे ही मिसेस ल्यूथर हवा में अपने हेलीकॉप्टर को लेकर जाती हैं, तभी दो ड्रोन इनके हेलीकॉप्टर को घेर लेता है। और अब जैसे ही ये इनके ऊपर फायर करता है, तभी बीच में supergirl और सुपरमैन दोनों आ जाते हैं। और अब ये दोनों जल्दी जल्दी सभी ड्रोन्स को डिस्ट्रॉय करना चालू कर देते हैं, जिसमें इन्हें पहले तो काफी ज्यादा दिक्कत आ रही होती है, पर बाद में ये किसी तरह सभी ड्रोन डिस्ट्रॉय कर देते हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि सुपर हीरो कितनी भी कोशिश क्यों ना कर ले, वो चीज जरूर होनी होती है जिसको वो रोकने जाता है। तो इसी वजह से एक ड्रोन हेलीकॉप्टर पर भी हमला कर देता है। और अब वो हेलीकॉप्टर जमीन से टकराने ही वाला था कि तभी supergirl ऊपर की तरफ जाकर उस हेलीकॉप्टर को रोक लेती है और किसी न किसी तरह मिसेस ल्यूथर को बचा लेती है। मिसेस ल्यूथर को बचाने के बाद कारा और क्लार्क दोनों वापस से कैटको कंपनी में जाते हैं। अब कैटको कंपनी में जाने के बाद कारा सबसे पहले तो जेम्स के पास जाती है और इससे सॉरी बोलती है, क्योंकि आज के दिन ये पूरा जेम्स के साथ बिताने वाली थी। पर जेम्स बोलता है कि मुझे पता है कि तुमने ऐसा जानबूझकर नहीं करा, तो इसी वजह से चिल रहो। पर रियलिटी में जेम्स का मूड खराब था, तो इसी वजह से ये अभी कारा से ज़्यादा बात नहीं करता और यहाँ से चला जाता है। अब कारा वापस से जाकर कैट से मिलती है और इससे बातें करते हुए बोलने लगती है कि मुझे सच में समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ। तब कैट इसे बोलती है कि तुम छोटी छोटी चीज़ों में बहुत ज़्यादा सेटिस्फाई रहती हो, जो कि तुम्हें बड़ा बनने से रोकता है, और ऐसा नहीं है कि तुम बड़े काम नहीं कर सकती, मैंने तुम्हारे जैसा कोई भी इंसान नहीं देखा, पर तुम किसी भी चीज़ में रिस्क नहीं लेना चाहती, जो कि तुम्हारा सबसे बड़ा वीक पॉइंट है। पर अगर तुम्हें ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना है तो तुम्हें रिस्क लेना पड़ेगा, तो इसी वजह से तुम्हारे पास 12 घंटे 13 मिनट और 4 सेकंड है। तुम मुझे सोचकर बता देना कि तुम क्या करना चाहती हो, नॉर्मल असिस्टेंट की तरह वर्क करना चाहती हो या फिर रिपोर्टर बनना चाहती हो। अब इस बात को सुनने के बाद कारा काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट होती है और यहाँ से चली जाती है। यहाँ से निकलने के बाद कारा वापस से डीईओ के मेन बेस में जाती है, जहाँ पर सुपरमैन भी था। और अब यहाँ पर इन लोगों को विन की मदद से पता चलता है कि इन ड्रोन को एक आदमी कंट्रोल कर रहा था जिसका नाम मिस्टर कॉर्बिन था। और अब वो वापस से मिसेस ल्यूथर के ऊपर हमला करने वाला है, क्योंकि उन्होंने अपना एक इंटरव्यू रखा हुआ है। अब इस बात को सुनने के बाद क्लार्क और कारा दोनों ही डिसाइड करते हैं कि ये दोनों उस मीटिंग वाली जगह पर जाएंगे, साथ ही इनके साथ एलेक्स भी होगी। अब जब ये लोग वहाँ पर जाते हैं तो हम लोग देख पाते हैं कि वहाँ पर जेम्स भी है। और अब जैसे ही मिसेस ल्यूथर अपना इंटरव्यू चालू करती हैं, तभी इनके पीछे की बिल्डिंग में बहुत बड़ा धमाका होता है, जो कि इन्हीं की बिल्डिंग थी। अब ये चीज़ देखते हुए यहाँ पर सभी लोग इधर उधर भागने लगते हैं। तब supergirl और सुपरमैन दोनों ही अपनी मेन कॉस्ट्यूम में आकर लोगों की मदद करने लगते हैं। तब कारा सबसे पहले तो जेम्स की मदद करती है। और अब क्योंकि वो बिल्डिंग नीचे गिरने वाली थी, तो इसी वजह से सबसे पहले तो supergirl और सुपरमैन दोनों ही उस बिल्डिंग को जाकर पकड़ते हैं, ताकि नीचे भाग रहे लोगों को कोई भी आंच ना आए। वहीं एलेक्स कॉर्बिन के पीछे थी, जो कि मिसेस ल्यूथर के पीछे जा रहा था ताकि वो उनको मार सके। अब जैसे ही कॉर्बिन मिसेस ल्यूथर के ऊपर अटैक करने वाला होता है, उससे पहले ही एलेक्स इसके ऊपर अटैक कर देती है। वहीं हम लोग देख पाते हैं कि supergirl और सुपरमैन दोनों ही सोच रहे होते हैं कि बिल्डिंग को नीचे गिरने से कैसे बचाया जाए। तभी supergirl नीचे कुछ कंस्ट्रक्शन का सामान देखती है और अब ये उनको उठाकर लाती है और अंदर जाकर बेल्ड कर देती है, जिस वजह से बिल्डिंग नीचे गिरने से बच जाती है।
और अब सुपरमैन इस बात को देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश होता है। तब supergirl जल्दी से एलेक्स की मदद करने जाती है ताकि ये कॉर्बिन को जल्दी से पकड़ सकें। जैसे ही supergirl वहां पर पहुंचती है तो कॉर्बिन एलेक्स को गन पॉइंट पर ले लेता है और बोलता है कि मैं तुम्हें तो कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा सकता, पर मैं इसको जरूर नुकसान पहुंचा दूंगा अगर तुमने मुझे रोकने की कोशिश करी तो। और इतने में ही पीछे से मिसेस ल्यूथर कॉर्बिन को शूट कर देती है, जिस वजह से कॉर्बिन के बहुत ज्यादा ब्लड निकलने लगता है। तब एलेक्स बोलती है कि इसका बचना बहुत ज्यादा ही जरूरी है, इसी वजह से supergirl सुपरमैन को बुलाती है। खैर अब क्योंकि सब सही हो गया था तो इसी वजह से कारा क्लार्क से गुड बाय बोलती है और अब क्लार्क भी खुशी खुशी यहाँ से चला जाता है। कारा सीधा कैट के पास जाती है और इससे बोलती है कि मैंने डिसाइड कर लिया है कि अब मैं रिपोर्टर बन जाऊंगी। इस बात को सुनने के बाद कैट को काफी ज्यादा खुशी होती है और अब यहाँ से निकलने के बाद कारा जेम्स के पास जाती है और इससे माफी मांगती है। तब जेम्स भी इसे माफ कर देता है और अब यहाँ से कारा डीईओ के मेन बेस में पहुंचती है जहाँ पर सुपरमैन भी था। अब ये सारे आपस में बातें कर ही रहे थे कि तभी न्यूज में दिखाया जाता है कि कुछ रॉबर एक जगह को लूटने की कोशिश कर रहे हैं। अब इस बात को सुनते ही कारा और सुपरमैन दोनों ही उस जगह के लिए निकल जाते हैं। अब इस एपिसोड के लास्ट सीन में हम लोग देख पाते हैं कि मिस्टर कॉर्बिन को एक जगह पर लिटाया हुआ है। अभी इसके पास एक औरत आती है जिसके हाथ में एक इंजेक्शन था और अब ये इस इंजेक्शन को कॉर्बिन के इंजेक्ट कर देती है और बोलती है कि welcome to Cadmus. तभी कॉर्बिन की बॉडी चमकने लगती है और अब ये बोलती है कि कॉर्बिन मर गया और अब मेटेलो जिंदा है और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है। अब अगर आपको इसके आगे का एपिसोड देखना है तो कमेंट में नेक्स्ट जरूर टाइप कर दीजिएगा ताकि मैं जान सकूं कि कितने लोग हैं जो इसके आगे की कहानी को देखना चाहते हैं। तो उम्मीद है कि एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी होगी। अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट करना और वीडियो को भी लाइक करना। मैं ऐसी ही और मज़ेदार एक्सप्लेनेशन वीडियोज़ लाता रहूँगा।